आम से बना हुआ ये टेस्टी dessert आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। यकीन मानिए ये dessert इतना टेस्टी लगता है ना कि आप इसे दोबारा ज़रूर बनाएँगे और ये बहुत ही आसानी से बन भी जाता है। तो घर पर बहुत अच्छे अच्छे ताजे ताजे आम आए हुए थे और मैंगो शेक आप कितना पियेंगे, मैंगो शेक पी के बोर हो चुके हैं। तो मैंने कहा आज कोई नई रेसिपी बनाती हूँ आम से। तो यहाँ पर मैंने आम लिया है, इसको पहले मैंने आधा घंटा पानी में सोक कर दिया था क्योंकि आम को सोक करना बहुत ज़रूरी होता है। इसके बाद मैंने इसको स्लाइस करके काट लिया है। ये देखिए इस तरह के मैंने पीसेस कट कर लिए हैं, आप अपने अकॉर्डिंग कट कर सकते हैं। देन यहाँ पर मैंने मिक्सर का जार लिया है और ये जो आम के पीसेस मैंने कट किए हैं, इसको मैंने मिक्सर के जार में डाल दिया है। और अब इसके बाद हमें इसमें कुछ नहीं ऐड करना है, सिर्फ़ मिक्सर का मैंने इसमें ढक्कन लगाया है और इसे मैंने पीस लिया है। इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है, सिर्फ़ आम को ऐसे ही पीस लिया है। देन पीसने के बाद इसकी देखिए बिल्कुल फाइन प्यूरी मैंने बना ली है। अब यहाँ पर मैंने दूध लिया है, ये एक लीटर दूध है और इसको मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। तो जब तक ये दूध थोड़ा पक रहा है, बॉईल हो रहा है, मैंने इधर एक नॉन स्टिक पैन लिया है, कढ़ाई ली है और इसमें मैंने डाल दी है सेवई, वही सेवई जो हम लोग बनाते हैं नाश्ते वगैरह में। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैंने सेवई ली है और गैस ऑन करके इसको मीडियम फ्लेम फ्लेम में बिल्कुल रोस्ट कर लेना है। तो जब तक मेरा दूध बॉईल हो गया था और सेवई भी रोस्ट हो गई थी, तो इस दूध में मैंने इस सेवई को डाल दिया है। अब इसे 10 मिनट तक पकाना है जब तक सेवई अच्छे से पक नहीं जाती है और दूध को बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, तो इसकी कंसिस्टेंसी मतलब बहुत ज़्यादा थिक नहीं रहेगी। तो यहाँ पर मैंने सेवई को पकाना स्टार्ट कर दिया है दूध में। तो लगभग 10 मिनट तक हम लोग पकाएँगे, इतना इतने में सेवई भी पक जाएगी और दूध भी बहुत ज़्यादा थिक नहीं होगा। तो यहाँ पर मैंने सेवई को पकाना स्टार्ट कर दिया है और इसमें बॉईल भी आ गया है और ये 10 मिनट करीबन पक चुकी है। देन मैंने इसमें डाल दी है चीनी। तो चीनी मैंने बाद में डाली है, कभी-कभी दूध में पकते टाइम पर चीनी डालो तो दूध फट जाता है, इसलिए मैंने चीनी बाद में बाद में ऐड करी है। आप चाहें तो इसमें पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर चीनी ऐड करी है। आम भी मीठा है तो इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा चीनी ऐड नहीं करी है। देन इसके बाद जब ये दूध प्रॉपर तरीके से ठंडा हो जाएगा तब इसमें मुझे ऐड करना है मैंगो की प्यूरी। तो जब दूध ठंडा हो जाएगा तभी आप इसमें ऐड करिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो दूध फट सकता है। तो मैंने यहाँ पर मैंगो प्यूरी जो पीसी हुई थी उसको इसमें डाल दिया है। इसके बाद यहाँ पर मैंने विस्कर लिया है। विस्कर की हेल्प से बहुत अच्छे से जो है ना मैंगो का जो पल्प है वो इसमें मिक्स हो जाएगा। तो प्रॉपर तरीके से मैंने खूब अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है। तो विस्कर से दो तीन बार चला दिया था ना, तो आम जो था प्योरी था उसका वो बहुत अच्छे से मिक्स हो गया था। देन इसके बाद यहाँ पर मिक्स कर लिया है जब मैंने इसे, तो इसके बाद मैंने यहाँ पर लिए हैं फ्रूट्स। तो इस फ्रूट्स में मैंने यहाँ पर लिया है अनार, छिला हुआ अनार लिया है मैंने। तो आप अपने अकॉर्डिंग फ्रूट्स ले सकते हैं। तो मेरे पास इस समय अनार था तो मैंने अनार छील के रखा है, मैंने इसमें अनार डाल दिया है और साथ ही मैंने इसमें अनार के साथ साथ डाला है एप्पल। तो एप्पल का पहले मैंने छिलका छील लिया है, देन उसमें मैंने डाला है।
तो ये dessert बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो मैंने सिर्फ दो ही फ्रूट्स ऐड किए हैं, अनार और एप्पल। आप चाहे तो इसमें बनाना भी ऐड कर सकते हैं। और बाकी इसमें इलायची पाउडर वगैरह मैंने ऐड नहीं किया है क्योंकि आम का अपना एक अच्छा टेस्ट होता है, तो इसमें इलायची वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको क्या करना है ना, इसे फ्रिज में रख दीजिए और ये जब बिल्कुल प्रॉपर तरीके से चिल्ड हो जाएगा ना तो इसे ठंडा ठंडा आप खाइए। आपके घर में गेस्ट आ रहे हैं तो उनको आप खिलाइए, आपको सच में वो लोग तारीफ करके जाएंगे कि कितना टेस्टी dessert है। और ये बिल्कुल नया dessert है, मतलब बाकी मैंगो की हम लोग जो नॉर्मल चीज़ें खाते हैं ना, खा खा के बोर हो जाते हैं, तो आप इस dessert को ज़रूर ट्राई करिएगा। यकीन मानिए ये dessert आपको बहुत टेस्टी लगने वाला है, बिल्कुल न्यू रेसिपी है, तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा।